मेरी यूटूब फेमेली को गुट मॉर्निंग तो अभी हम जा रहे इसे पीर बाबा जो एकड़म करिश में पीर बाबा है जो यहां से करिबन 120 किलोमेटर है और वहां से एकोर आगे दरगा है वहां पर भी हम जाने वाले है तो गाइस अभी हम अंदवे हो चुके है अंदवे यानि हम हमारी कार्ड से देख लिए जाने के लिए तैयार तो गाइस चलो आपको मैं ले चलता हूँ जो दंधुका के अंदर स्ती थे फिर मैं मुझ सा बुखारी करकर एक फिरो मुर्सी दे जो बाबा साबे उनकी दरगा पर हम चलते वहां पर आपको मैं बताऊंगा उनकी करिश में करामते सब अलग-अलग से बहुत सारी प्यारी प्यारी चीजिए उनके वहां पर बहुत जानी बहुत अलग-अलग टाइप से वह पूरी दरगा को एक दम वहां के जो समालने वाले वोगों ने पूरा completely समाल करे रखा हुआ है और बहुत प्यारा बहुत जानी बहुत प्यारा वहां का करिश्मा है तो हम वह चलते तो दि इतना प्यारा और कितना बहुत ज्याजा करिज्मा है जलो चलते गाइस बंद तो चलो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो बिसमिल्लाहिर रख्मान निरहीम और गाड़ी अपनी स्टार्ट हो चुक्या गाईस तब चलिए हम स्माइल कर रहे हैं जलो गाइस चलते हैं तो यहां पर दिखिए गर से हम लोग निकल चुके कर आखे सब अपना वेट कर रहे है पूरी फेमिली के साथ जाना आ चलो है चलो लेत होती है चलो जल्छी लेट होती है ले डुद्यन है ले डुद्यन है सनू तो गाइस अभी हम दोलुका पोश रहा है और विनु भाई ड्राइव कर रहे है विनु भाई कैसा फील आ रहे है वाई क्या देख रहे हो बताओ अच्छा वीली की वीडियो बहुत टाइम पहले की वीडियो है वीली की एंटे को पास करते तुड़ा गया है इनका वीली तो कुछ अलगी है देखो वाव यह आपको वीडियो बहुत पसंद है अच्छा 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 तो अभी हम लोग बीच में स्टॉप किया है काड़ियों को खड़ा रखा हुआ हमने तो एक काल सामने दोनों कारदों खड़े रखे तो यहां का लोकेशन देखें का प्यारा है हावा बावा अजब शूट देख दब क्लीन हवा आ रही है लोकेशन काफी अच्छा है एक और स्टॉप हमने किया और राजबत हियार हो गए फोटो सुट के लिए तो यहां पर देख लीजे गाईस इस टाइप से पुरा कुछ बना हुआ है यानिस वन वन टू त्री फॉर फाइव सिट सेवन एट नाइन टैन इलेवन इस टाइप स लोकेशन बहुत प्यारा रहा है तो अलेडी संडे गुखने के लिए हमार होता है और इस टैप से रोड़ की विच में कोई सी स्टेप बनाऊगा वहां पर फोटो सुट के लिए काफी अच्छा लोकेशन है आप आप लोग भी कभी जो दंदू का बढ़िया जाओ तो आपको दूर सामने जो मेमुस्ता बुखारी है उनके मामुजान की जो दरगा बुलते हो दीख रही होगी यह जरत की भी बहुत करामत आपने देखी होगी करी लोग यूटूब पर गेबन साब पीर करकर वीडियो जो यूटूबर व्लोगर होते हो लोग जाते तो गैस अ हम वहाँ पर भी चलेंगे और जाकर दिखते हैं इनकी भी जिन्दा करामत है बहुत सारी है तो चलो अभी हम जिबन साब चलते हैं जो पढ़ियाद वाले मेमुस्ता बुखारी है उनके मामुजाने तो चलो गैस में आपको यहाँ पर में दिदार करवाता हो इनके बहुत करेंगे तो यहाँ पर वजू काना है वजू करेंगे जिजा वजू कर ले देगा ने के बाद इंके नदर जाकर बहुत बढ़ी दिस्दर यह बहुत प्यारे-प्यारे इनके जो करामतिक ही हुई है एक और दरगा पीछे की ओर वहाँ पर यहाँ पर कहना ऐसा है के स्टेप बाइस पत्थर रखने के बाद घर टाइप बनाने के बाद ला के फजलो करम से एंड वली के दिदार के मतलब से आपको उस टाइप का घर का मरतबा मिल जाएगा आमीन आमीन सुम्मा आमीन तो गई चलो हम चलते अंदर आपको में इस जगह का दिदार करवाता हूं इस देख लीजी यहां पर पिरिकेबन साइज सरकार मापको इनका डिस्पले बदा देता हूं सरकार वहत प्यार है तो में और राजा भाई हमारी पूरी फेमली के साथ हम लोग संडे के लिए निकले हुए कई और नहीं जाना और वली की दिदार के लिए जाना है आपको यहां पर पिछे की तरफ है तो आप देख सकते हो यहां पर के देखो इस नाइप से लोग यहां पर घर बनाते हैं देखो गाई यह वली का इसा करिस्मा है कि आपको वन यह यह तो फाई एरस के अंदर इसका रिजल्ट आपको मिल जाएगा तो इस टाइप से घर बना कर जाने पर वली का एक ही तरजुमा है कि आपको सेम इस टाइप से घर मिल जाएगा तो मैं आपको वली के भी दीदार करवाता हूं तो गाइस चलो यहां पर काफी टाइप से देखो गाईस सब ख्वाहिस लेके आते हैं वली के पास हजरत साहीद पिरग्यवन साहीद सरकार और वो जो पीछे है वली महां पर मैं आपको ले चलता हूं तो इस टाइप से देखो पत्थरों से इस टाइप से कर बनाया जाता है कि वली अल्ला के फजलो करम से और वली की दुआउसे अल्ला हर किसी की जो तमणना है वो कबूल अता फर्माए तो चलो गाईस मिले के चलता हूं सामने पीछे वली के मामू जान है इनके भी बहुत स जल जले देखे हुए होगे यहाप पर पूछे पीछे हरी आली हरी आली है और है अध्याद वजीर साब दादा है यहाँ वजीर साब दादा कि भी यहाँ पर दर्गा मुबारक है मैं आपको उनके भी दीदार करवा देता हूं गजदेर लेट इस टाइप से इस सलाम के लिजेदेगों अस्हाम आन्यवे पर देखे हुए एकप माख़ारी का मैं अद्धोर है अभी हमाचुके मैं मुझा वखारी अस्सलाम वालेकुम् वरह म्हां पर देखे हुए में अबेर पिर मेंमुष्य अभुखारी थार को चाहिए यह यह बाने है तो यहां पर हर रोज ऐसा नहीं कि खुई भी लगी नेती है तो गाइस देख लीजिए यहां पर पूरा फूल टोटली भीड है भी यहां पर काफी लोग आये हुए यहां पर ही सामने मस्जीद है इबादत गाये प्लस जो रहने के लिए एक्स्टा होता है वो भी है यहां पर प्रादा बुखारी काफी भीड रहती है यहां पर देख लिए ज्यादा बुखारी के चाहने वाले रहे है तो गाइस इसमें सीन ऐसा है कि यहां पर वॉल्फ सामने देख सकते हो उसके अंदर कोई में में लिक्त कुछ नहीं है वखिरू की करामत है कि इसको पर सिक्टा मनें को फध्यक को फकाने से अपनी देल के मनों कमना यानि अपनी दिल की उम्मीद होते हैं वह यह वखिद होती है पर हर किसी को इस टाइट से शिक्का लगाना रहता है जिसकी उम्मित होगी वो शिक्का वही पर रहेगा तो हम अब नारील का जो बधर उसका पानी पिंगे राजा भाई वहाँ पर खड़े हुए तो कोईंग चोड़ाने के ट्राइ करेंगे तो यह पूरा बाबा साप का पूरा सहन है यहां पर यहां पर मुसाफिर खाना मुसाफिर खाना यानि जो बाहर से लोग रहने के लिए उनके लिए की सोने बेठने के लिए जगा बना हुए है यां पर नीचे पूरा गयब है और पूरा गोल गुमते होए यह तो अभी देखो मेरी फेमिली ने नारियल वगेरा सब हो चुका है अब चलेंगे हम आगे यहां से करीबन तो सुझे डाइसों किलोमेटर अपको वहां पर भी जाना है जहां पर तमुद्र किनारे उपर अजरत उसों लाजम रस्तगीर की वहां पर मजा मुबारत के तो आपक तो देखो इस टायप से पूरी लगे रहती है चारो तरोफ इस टाइब से दुकान रेती है यहां पर इस टाइब से दुकान मास्यां अल्ला हजरत के पूरा पूरे टाइब से मंजर अभी यजरत का उरस गया हुआ है दादा बुखारी साथ का, तो पूरे चलो भी काफी हुआ पर देती है, तो चलो, देखते हैं यहाँ पर आगे, इस टाइब से इनका, अब अब दोखरेता है यह अब यह सक्वक्ट करने के मतलब हमारा मक्चा दिये दाके पेट को और ज्यादा वह लगी है कि कम से कम अभी बज चुके बटादी कम आपको अले लेडित तीन बजा एए वज में दीख रहा होगा दिख रहा है वज में दिख रहा है तो तीन अपने गाड़ी ए रही पार करके आए अब चलेंगे तो यहां से चलेंगे लेफ साइट से नारी सर्गल वहां से सिद्ध राइट राइट से खुगा वहां से जलम पहुचने वाले अस्सलाम अलेकुम तो गैस मैंने आपको बताया था कि हम आने वाले हैं कुका इंदर आईदर आओ इंदर आईदर आओ उपे ना जड़ियो कि आपर समुझ रहें पूरा समुझ रहें पीछे यहां पर पूरा समुझ रहें समुझ रहें साम्में पोट है इंदर आपर एक तीन चार यह चार पुरी बोट है बताने पाया क्योंके मेरे को आने में अपन लेट हो तुका है लेट याने के करीवन साथ-साथ बच गया हमको चार-साड़े-सार को वहां से निकले तो भी बहुत लेट हो तुको तो यह मीस हो गया पूरा लोकेशन बहुत प्यारा लगए यह बाबा की दरगा है इनके दिजार कराने के लिए मैं आपको यहां पर लाया हूं इसको टाइम हो गया अभी आड़ बच चुका है तो अभी हम पहुच चुके बाबा की दरगा परते में बताते हैं आपको इस टाइप से पूरी प्लोकेशन है यह दरगा पूरी यहां पर समुद्र के किनारे के पास में एकदम स्तीत है तो इस टाइप से यहां पर सब चदर वगेरा फूल नारेल सब मिलता है तो मैं यहां का आपको बात कर रहा था इस दास आस्ताने की मैं आपको बात कर रहा था हजरत गोसुल अजम पावनगर के अंदस पीते हम लोग सम्धावास से पावनगर करकर आए करीबन होगा सम्थिंग टाइसों के लिए मटे जिसा होगा करने में हमको दिक्कत बहुत सारी गाड़ी ने बहुत जादा प्रेजान किया है तो लेट हो चुका है तो हमको आने में सम्थिंग आड़ बच गए तो देख लिए गाइस दिदार करना बहुत बहुत प्यारी सीजे और यहां पर और भी है सेद बानुमिया बापो के उनके भी मजार है थोड़ी और मजार भी है कर लो दिदार सुबहान अल्लह ुबहान आथ सुबहान अल्लह के दिदार का नतिजह है कुछ हो रहें सुबहान अल्लह अज़ा है उन्यादर लिए इस थो अश्टने का दिदार कर लिया है तो बहुत अच्छा लगा एंड़ छो प्यारा भी लगा तो अभी हम अल्यडी बहुत हो चुकर तो जल से जल हम अब यहांसे निकलेंगे अमदाबाद की ओर कि वहां सम्धिंग तरिब से करीब हमको आइंधिया परीबच चुकर तो जाने में अमको सम्धिंग 2-3 गंटा तो मेनिमा मुंको भाई कि इसमिल्ला रखमानी रहे हैं चलते हैं अब शिरे अंदाबाद की और अल्डेडी लेड़ हो चुका है है अब हिए आपको मैंने उल्डी दिखा जाया की अजरत उसुल आजम दर्ष्तगिर की मजार है और इसके पीछे पूरा समुदर ही बना हुआ है संदॉर कितना बढ़ा होता है यह पूरी जो दर्गा है दरगा के पास में समें तस समिन रहे साउंड आएगा दिखेगा नहीं मैं आमको बता ठीए क्योंकि तोज ने अचानी बत चुक्छा है तो भाइच देख लीजी यहां पर कि वह सामने दूर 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 जो दीख रही है वह पूरा काफी दूर वह पुरी सब बोट है कि नाइट बहुत बहुत जानी ज्यादा अंदर है तो अभी मैं और लेडी किनार पर खड़ा हूं यहां से सिधे यहां से स्टार्टिंग समूझ रही स्टार्टिंग होता है तो यह से गिदे तो सीधे उपड़ देख लो गाइस यहां पर पूरा तो चलो चलते थोड़ा और आगлег को और मजार मिल दाएक है तो मसार के आशिक हैं और खड़ें देंगा तो आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कोमेर्स करके जरूर वीडियो जो अच्का करके जिएन जरू के जा लगे हुआ है चलो विडियो को कंटिनी करते आज़ है तो खाइश तो यह वाली जो हुजरत गुसुलाजंड दस्तके जो मजा रहे हुश गाजा सकला सराण यो कहीं सालों के बाद हम ने ही पाने का पाउच दे आहीं पाने का पाउच बहुन सालों के बाद करीबन 10-11 सालों के बाद और राजाबाई भूल एंजमेंट मुखे उपर वसीना तो यह पर देखो इस टाइप से अंडा अगेरा सम्भिलता है और राजाबाई ने तो पूरी तावड़ी लगा दिया सब जमा करके रखाएं देखो देखो अब बहुत जाएं का दिया था राजा भाई पहुत प्यारी दर्गाय एंड इसके बाजु में चूँकर राजुरा बिलाल मस्जीद करकर है यहां पर देख लिए हज्रत बिलाल मस्जीद है चोटे-चोटे से पाल्लर होता है यहां पर लोकेशन बहुत प्यारा है एंड तो लास्ट यह दरगा बती थी आपको यहां के दीदार हमने करा दिये कितना भी टाइम हो गया तो भी आपके लिए हम दाइसो किलो मेटर रनिंग करकर यहां पर आए तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट करकर जरूर बताना तो मेरे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर से करके जाना तो बस आज के लिए इतना ही था मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक है बाबाई टेकर अच्छा नेक्स संदेर नेक्स संदेर